तो इसी बीच बड़ी ब्रेकिंग आ रही है इस वक्त। कल अमित शाह आरोप पत्र जारी करेंगे। आरोप पत्र की पहली झलक सिर्फ बंसल न्यूज पर आपको दिखाते हैं। तो कल अमित शाह जो आरोप पत्र जारी करने वाले हैं, जी हां, बंसल न्यूज पर आपको दिखाते हैं कि कौन सा आरोप पत्र होगा। एक्सक्लूसिव देखिए तस्वीर, पहली बार बंसल न्यूज पर कांग्रेस राज के पांच बफर छत्तीसगढ़ हो गए तितर बितर। जी हां, कटघरे में कांग्रेस, ये आरोप पत्र तो काफी लंबा चौड़ा ये आरोप पत्र भूपेश सरकार के खिलाफ। आरोप पत्र की पहली झलक आप बंसल न्यूज पर देख रहे हैं। पहली बार एक्सक्लूसिव ये तस्वीरें कल अमित शाह आरोप पत्र जारी करने वाले। कल ही राहुल गांधी का छत्तीसगढ़ आने का कार्यक्रम है, लेकिन उसके पहले साढ़े दस बजे तो आरोप पत्र की पहली झलकी हम दिखा रहे हैं बंसल न्यूज पर। और इस पर ज्यादा जानकारी के लिए हम सीधे रुख करेंगे हमारे छत्तीसगढ़ के स्टेट एडिटर आदित्य नामदेव जी का। आदित्य जी, हमने पहली झलक दिखाई है, एक्सक्लूसिव झलक दिखाई है बंसल न्यूज पर उस आरोप पत्र की जो कल जारी करने वाले हैं, और खास तौर पर काफी बड़ा लंबा चौड़ा आरोप पत्र दिखाई दे रहा है।
बिल्कुल, देखिए बीजेपी के चाणक्य अगर छत्तीसगढ़ में हैं तो उसकी गूंज बहुत दूर तक होगी ललित जी। छत्तीसगढ़ में आकर, और वो दिन चुना गया जब कांग्रेस के युवराज छत्तीसगढ़ में हो, मतलब जितना आप ढोल बजाते हैं सरकार की उपलब्धियों का, मैं आपके सामने आरोप पत्र लेकर आ रहा हूं, अब इसका जवाब दीजिए कि आखिर आपने पौने पांच साल छत्तीसगढ़ में किया तो किया क्या। ये बड़ा कंसेप्ट है। आरोप पत्र में मुख्यमंत्री की फोटो है, कुछ भ्रष्टाचार के उसमें आरोप हैं, कुछ जो इस सरकार के खास हैं उनको मुखौटे के तौर पर दिखाया गया है। कुल मिलाकर देखिए काफी ज्यादा आर एन डी, जिसे हम रिसर्च कहते हैं, वो की गई है इस आरोप पत्र को बनाने में। आरोप पत्र समिति के अध्यक्ष कुछ अजय चंद्राकर रहे हैं, काफी विद्वान रहे हैं, कुरुद से विधायक है भारतीय जनता पार्टी के। और निश्चित तौर पर देखिए आरोप पत्र में पौने पांच साल की वो झलकियां दिखाने की कोशिश है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कि आपने अगर कहा है कि आपने किसानों का कर्जा माफ किया तो ये डेटा है, आपने कितनों का माफ किया कितनों का नहीं किया। आप डंके की चोट पर कहते हैं कि पच्चीस सौ रुपए आप दे रहे हैं, आप देखिए हमने कितना दिया और डिफरेंस की राशि में आप कितना दे रहे हैं। क्यों गरीबों को प्रधानमंत्री आवास योजना नहीं मिल पाई, शराब का पैसा जो भ्रष्टाचार में वो आखिर गया तो गया कहां। इतने सारे आरोप आपके ऊपर लगे, आप उन आरोपों का जवाब दीजिए। आपने संविदा कर्मियों को नियुक्ति के लिए कहा था, आपने अलग अलग जितने लोग उस समय हड़ताल करते थे दो हज़ार अठारह के चुनाव के पहले, उन सबको आपने नियमित करने की बात की थी, आखिर आपके वादे का क्या हुआ। ये तमाम वो सौ से ज्यादा बिंदु हैं जो आरोप पत्र में शामिल किए गए। सुबह साढ़े दस बजे जारी करेंगे। फिलहाल जो महत्वपूर्ण बैठक है लगभग उनहत्तर सीटों की, जिस पर मंथन चल रहा है। कुछ नाराजगी भी व्यक्त की है अमित शाह ने, क्योंकि सरायपाली और मोहला मानपुर में जिस प्रकार से प्रत्याशियों का विरोध सामने आ रहा है और वो विरोध को प्रदेश जो है संगठन दबा नहीं पा रहा, उसको खत्म नहीं कर पा रहा, उसको लेकर गहरी नाराजगी अमित शाह ने व्यक्त की है। इसलिए बहुत बड़ा कारण भी है। देखिए ललित जी, सरायपाली में जनजाति सम्मेलन में शामिल होना, सरायपाली से प्रत्याशी डिक्लेयर किया भारतीय जनता पार्टी ने सरला कोसरिया, सरला कोसरिया का विरोध काफी वहां पर हो गया है। उस जगह पर जनजाति सम्मेलन के बहाने जो विरोध कर रहे हैं उनको भी एक बड़ा संदेश देने की कोशिश है कि भारतीय जनता पार्टी ने जो नाम डिक्लेयर कर दिया है वो कर दिया है, आपको उसका साथ देना पड़ेगा, जिनको साथ नहीं देना है वो पार्टी के बाहर जा सकते हैं। तो एक बड़ा संदेश भी इसमें छुपा हुआ है। फिलहाल उनहत्तर सीटों पर फिलहाल मंथन यहां पर चल रहा है और इसमें कोई दो राय नहीं कि आरोप पत्र जो है वो कांग्रेस सरकार के खिलाफ जो पेश करने वाला उस पर भी गहन मंत्रणा फिलहाल बीजेपी प्रदेश कार्यालय में चल रही है।
जी बिल्कुल बिल्कुल। और आदित्य जी, हमने आज ही देखा कुमारी शैलजा ने कहा कि शराबबंदी को लेकर और खासतौर पर इसी को लेकर भूपेश सरकार जो है उन्होंने वो सरकार में आई थी और रमन सिंह की सरकार को उखाड़ फेंका था। खासतौर पर उन्होंने कहा कि ये समय ठीक नहीं है। तो क्या आपको लगता है शराबबंदी ये जो बड़ा जो है उन्होंने वादा किया था उसको लेकर भी आरोप पत्र में सब कुछ होगा?
बिल्कुल, इसमें कोई दो राय नहीं कि आरोप पत्र में, क्योंकि ये बहुत महत्वपूर्ण बिंदु था ललित जी, वो महत्वपूर्ण बिंदु जिसको देखकर महिलाओं ने सबसे ज्यादा संख्या में कांग्रेस को वोट किया था। पूर्ण शराबबंदी एक पॉइंट जरूर था उसमें, अधिसूचित क्षेत्रों को छोड़कर, मतलब जहां पर ग्राम सभाएं एक्टिव रहती हैं, जो अनुसूचित जनजाति का क्षेत्र है, क्योंकि आदिवासियों का शराब जो पूजा अर्चना है उसमें भी यूज होता है, महुआ यूज होता है, उन क्षेत्रों को छोड़कर बाकी संपूर्ण छत्तीसगढ़ में शराबबंदी की वादा आपने किया था, उसको देखकर महिलाओं ने सबसे ज्यादा वोट आपको किया था। तो आखिर वो उस वादे का क्या हुआ, क्या हुआ तेरा वादा, ये सब चीजों को याद दिलाया जाएगा उस आरोप पत्र में। सुबह साढ़े दस बजे के आसपास ये आरोप पत्र पंडित दीनदयाल उपाध्याय ऑडिटोरियम में अमित शाह जारी करेंगे।
यानी कि कल का दिन बहुत ही महत्वपूर्ण होगा, न केवल बीजेपी के लिए, कांग्रेस के लिए भी, क्योंकि उनको भी टक्कर देनी है इस पूरे पर। आज, आज ही उन्होंने कच्चा चिट्ठा जारी किया, लेकिन आरोप पत्र काफी बड़ा लंबा चौड़ा दिखाई दे रहा है, तो इसको लेकर शायद चिंता भी कर रहे होंगे कांग्रेस के तमाम लोग। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस पूरी जानकारी के लिए।